देखिए
जरा तिवारी जी की भी सुनी जाए, जरा तिवारी जी की सुनी जाए, क्योंकि सरकार तो सुन नहीं रही है VHP की।
अंजना जी, जैसे रोटी के लिए हमारे भाई हैं, राम के लिए हमारे भाई हैं।
तिवारी जी, आपकी तो सरकार सुनती है नहीं।
जी, देखिए,
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, सरकार सुनती नहीं है। ये जो उद्धव ठाकरे जा रहे हैं या तमाम VHP बजरंग दल के कार्यकर्ता जा रहे हैं, साधु संत जा रहे हैं, पांच लाख लोग बताया जा रहा है पहुंच रहे हैं, किस लिए? आप लोग क्या दबाव बनाएंगे? सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है तो वहां पहुंचकर आप लोग क्या कर सकते हैं? क्या एक भय और डर का वातावरण पैदा करना चाहते हैं? सीधा आरोप है।
हमारा ना भय का वातावरण बनाने का उद्देश्य है, ना डर का वातावरण बनाने का उद्देश्य है। हम चाहते थे कि सुप्रीम कोर्ट जल्द से जल्द उसकी सुनवाई करके निर्णय दे, लेकिन वह सुनवाई करने के लिए उनकी प्राथमिकता नहीं है।
हम्म।
जब उनकी प्राथमिकता नहीं होने के कारण हमें ये तय करना पड़ा, हमारे संत महात्माओं ने तय किया, उच्च अधिकार समिति ने तय किया कि वहां पर श्री रामलला का भव्य मंदिर बनना चाहिए और भव्य मंदिर बनाने के लिए जो हिंदू समाज जनमानस की भावनाएं हैं वो सरकार तक पहुंचनी चाहिए कि अगर ये कानून से मुद्दा हल नहीं होता है, समझौते से मुद्दा हल नहीं होता है, तो सरकार कानून बना करके वहां भव्य राम मंदिर बनने का मार्ग प्रशस्त करे।
हम्म। sudhanshu ji,
और हमारी मांग सरकार से बनाने की नहीं है, सरकार सिर्फ मार्ग प्रशस्त करे।
ठीक है,
इस हिंदुस्तान की हिंदुस्तान की जनता मंदिर का निर्माण करेगी।
मार्ग प्रशस्त करने क्या होता है,
वो सवा सवा रुपया से जो सवा सवा रुपया से जो शिला पूजन हुआ उसके कारण वहां पत्थर की नक्काशी की जा रही है।
कैसे कर लेगी? कोर्ट में मामला है तो
वो पत्थर की नक्काशी कोई सरकार के पैसे से नहीं हो रही है, वह पत्थर की नक्काशी हिंदू समाज की जनता के पैसे से की जा रही है। और हम सिर्फ मार्ग प्रशस्त करने का शासन से अपील कर रहे हैं। और जो राजनीतिक दल है, मार्ग प्रशस्त करने का नहीं, हम का, हम कानून, कानून, हम, हम कानून को मानने वाले हैं, तभी हम सुप्रीम कोर्ट की राह देख रहे हैं।
मार्ग प्रशस्त करना क्या होता है? मतलब कानून तोड़ने की इजाजत आपको दे। बोलिए ना खुल के, जब गीदड़ भपकी ही दे रहे हैं तो खुल के बोलिए, पर्दा क्यों? हाँ।
हम कानून को मानने वाले हैं, तभी कानून बनाने की बात कर रहे हैं। अगर हम कानून तोड़ने वाले होते, हम दोनों बात हमारे नेता या संत महात्मा नहीं करते। इसलिए रब, भव्य राम मंदिर उसी स्थान पर बनना है।
मुझे लगता है कि भैया ठीक कह रही है, इनकी बात को तस्लीम कर लेना चाहिए sudhanshu trivedi जी को, भारत सरकार को।
हम्म।
जब इन्होंने कहा है कि कानून पर तो हमें भी एतबार है, हम भी अपने संविधान को मानते हैं, जो फैसला आएगा हो जाएगा, तो जनवरी तक इंतजार कीजिए, फिर 25 तारीख को क्यों 5 लाख आदमी लेके जा रहे हो?
हम्म।
देखिए, हम इंतजार कर रहे थे, लेकिन 29 ता-, तारीख को जो नए सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश जी हैं, उन्होंने कहा यह मुद्दा हमारा प्राथमिकता में नहीं है। जब ये बात कही तो हमारे संत महात्माओं ने निर्णय किया कि यह मुद्दा प्राथमिकता में नहीं है, जो 1528 से चला आ रहा है, जिसके लिए 76 युद्ध हो गए, पौने चार लाख लोगों का बलिदान हो गया, ये मुद्दा अगर प्राथमिकता में नहीं है, इसलिए हमको ज-,
तो, तो, तो क्या, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, तो क्या आप सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ पहुंच रहे हैं पांच लाख लोग ayodhya में?
बिल्कुल नहीं पहुंच रहे हैं। हम अपनी भावनाओं को व्यक्त करने पहुंच रहे हैं, हम किसी के खिलाफ नहीं है। ये सरकार भी और कोर्ट भी जन भावनाओं का सम्मान करे, ये हम चाहते हैं।
अंजना जी, अंजना
बहुत अच्छा।
सरकार भी, कोर्ट भी।
जी,
ठीक है,
अंजना जी प्लीज,
अंजना जी, अंजना जी, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि मौलाना साहब से एक आग्रह करिए, हम सब लोग कर रहे हैं, जनता भी कर रही है, कि बाबरी एक्शन कमेटी ने जो पिटीशन रखा हुआ है वो कहे ना कि विड्रॉ कर लें, सब झंझट खत्म हो जाएगा।
जल्दी से एक टिप्पणी, उसका सुधांशु जी आ रही हूँ आपके पास, जल्दी से। हाँ,
एक ही तो काम करना है, विड्रॉ कर ले, सब झंझट खत्म हो जाएगा। ये यहाँ पर बड़ी बड़ी बातें करते हैं, न्यायालय में अपना मामला विड्रॉ कर ले, झंझट खत्म।
मैं मानता हूं, मैं मानता हूं आपकी बात को, मैं अपनी कौम तक आपकी बात पहुंचाऊंगा, लेकिन एक शर्त पर।
माइक, माइक मुंह के पास रखिए।
ये जनता जनार्दन बैठी है, ये हमारे देश के लोग बैठे हैं, सुन लीजिए,
ये टर्म्स कंडीशन अप्लाइड नहीं चलेगा। सब बात कहेंगे, नीचे लिख देंगे टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाइड। ये क्या होता है?
ठीक है, बोल लेने दीजिए, बोल लेने दीजिए।
इसमें शर्त क्या होती है? राम के नाम पर शर्त क्या लगा रहे हैं आप? राम मंदिर के नाम पर शर्त क्या लगा रहे हैं भाई?
रजा साहब माइक मुंह के पास रखिए।
शर्त तो सुन लीजिए, सुन लीजिए।
हाँ हाँ बोलिए।
हम एक बात जानते हैं, एक मर्तबा, एक मर्तबा देश के प्रधानमंत्री बुलाएं तो सारे पक्षों को, कैसे मसले का हल नहीं होगा?
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।